चलिए आज की इस पूरी क्लास के अंदर हम लोग बात करते हैं ऑपरेटर्स के अंदर आगे चलते हुए। आ, बिल्कुल हमारा Identity Operator. इससे पहले वाली क्लासेस में हम ये सारे ऑपरेटर्स कर चुके हैं। बिटवाइज इलेवेंथ एंड ट्वेल्थ के सिलेबस में है नहीं, हम Identity Operator यहाँ पर स्टार्ट करने वाले हैं। तो चलिए स्टार्ट करेंगे Identity Operator को कि आखिरकार ये होता क्या है। डेफिनेशन की बात करते हैं, कहते हैं कि the is Identity Operator, पहले देखिए इज को ही हम Identity Operator कहते हैं। अब इसकी डेफिनेशन पढ़ते हैं। कहता है कि the is operator checks whether both the operand refer to the same object और नॉट। देखिए क्या चीज़ है कि अगर हमने x is equals to ten लिखा है, मैंने एक वेरिएबल वाली क्लास आपको पढ़ाई होगी, आपको याद होगा, तो उसमें मैंने वेरिएबल का एक किस्सा, एक कहानी या फिर कंसेप्ट कुछ भी कह लीजिए, उसको मैंने एक्सप्लेन किया था, आपको समझाया था कि भाई वेरिएबल क्या होता है। थोड़ा सा भी यहाँ पर भी है जो आपको याद दिला देते हैं कि हम कुछ ऐसा लिखते हैं कि मैंने वेरिएबल को डिक्लेयर किया। एक्चुअली में क्या होता है कि PYTHON के अंदर इसको एक ऑब्जेक्ट बोलते हैं। जैसे मैंने y के अंदर भी मान लो टेन डाल दिया, अब ये भी मेरा एक ऑब्जेक्ट है। अब यूजुअली क्या होता है कि जब हम अदर लैंग्वेजेस की बात करते हैं तो ये है कि ये मेमोरी में दस जा कर के कहीं स्टोर होगा और इसका नाम होगा जी एक्स, इसके मुताबिक। लेकिन PYTHON में ऐसा नहीं होता है। PYTHON में क्या होता है कि जैसे दस है वो मेमोरी में कहीं जाकर के स्टोर है, अब इसका कोई एड्रेस होगा, कुछ भी एड्रेस हम कह लो, है ना। तो अब क्या चीज़ है कि ये जो x है ना, ये इस एड्रेस को डिनोट कर रहा है, तो मतलब it's behave like a pointer. अब पॉइंटर आपको नहीं पता है क्योंकि आपने I think कोई दूसरी लैंग्वेज सी वगैरह नहीं पढ़ी है, बट उसके अंदर पॉइंटर होता है कि जो एड्रेस को रखता है। तो बेसिकली अगर हम कहें कि x के अंदर क्या है, x के अंदर ये एड्रेस है क्योंकि उस एड्रेस पर ये वैल्यू है, राइट। तो ये PYTHON के अंदर बेसिकली चीज़ होती है। ओके, अब क्या होता है कि जैसे मैंने अगर x is equals to ten, इन सबको साफ करते हैं और दोबारा लिखते हैं। मैंने अभी इस ऑपरेटर की शुरुआत की नहीं है क्योंकि यहीं से शुरुआत होगी। एक सेकेंड, मैंने क्या लिखा, x is equals to ten और y is equals to ten. अब क्या होगा कि दस मेमोरी में कहीं स्टोर है, उसका एक एड्रेस है, मान लो ये एड्रेस है इसका, ठीक है, एड्रेस, राइट। अब क्या होता है कि PYTHON के अंदर ये जो x और y है ना, ये दोनों के दोनों इस एड्रेस को डिनोट करेंगे। तो मतलब आप ये कहो, मतलब अगर समझ पाए हो तो आप ये समझ पाए हो कि x का और y दोनों का जो एड्रेस है वो सेम होगा। जी हाँ बिल्कुल, मैं यही चीज़ आपको कह रही हूँ कि x और y दोनों का एड्रेस सेम होगा क्योंकि दोनों के अंदर वैल्यू यहाँ पर क्या है, सेम है, राइट। तो इसको हम एक बार पता करते हैं, तो फिर मैं Identity Operator इसकी भी शुरुआत करा देती हूँ और फिर से ये डेफिनेशन आपके सामने दोबारा पढ़ूंगी कि इसने ये चीज़ क्या लिखी है। The is operator whether check whether both the operands refer to the same object और नॉट। तो इस चीज़ को अब आपको समझ में आएगा जब मैं आपको वेरिएबल का कंसेप्ट थोड़ा सा रिवाइज करा दूंगी। पाइचार्म को ओपन करते हैं। ओके, सो अब मैं क्या कर रही हूँ, यहाँ पर a is equals to दस, b is equals to दस, c is equals to hundred, ठीक है, और t is equals to hundred, right, okay. तो अब हमें अगर इसका एड्रेस देखना है तो हम कैसे देखेंगे? अगर हम प्रिंट के अंदर आईडी फंक्शन को यूज़ करते हुए ए को डालेंगे तो हमें एक बड़ा सा नंबर है जो दिखाई देगा और वही क्या होगा, इसका एड्रेस होगा कि भाई मेमोरी में ये इस एड्रेस के ऊपर जा कर के स्टोर है, ये ए के अंदर की जो वैल्यू है, ठीक है। अब मैं क्या करती हूँ, कंट्रोल सी कंट्रोल वी और यहाँ पर बी को डाल देती हूँ। तो अब आपको ये मालूम पड़ेगा कि भाई ये जो दोनों है ना वो सेम एड्रेस पर है क्योंकि दोनों के अंदर की वैल्यू है। तो PYTHON क्या करती है भाई, मेमोरी सेव करती है। PYTHON कहती है अच्छा दोनों में सेम वैल्यू है तो ठीक है, बजाय कि इनको अलग अलग घर देने के, इनको कहो कि एक ही जो है एड्रेस उसको डिनोट करने लग जाए, पॉइंट आउट करने लग जाए, ठीक है। तो अगर यहाँ पर अगर आप कहोगे कि मैम मैं अगर कोई P is equals to ten लेता हूँ तो क्या P का एड्रेस भी सेम होगा, तो मैं कहूँगी बिल्कुल। आप चाहे यहाँ पर सौ एलिमेंट्स ले लो, ठीक है, वेरिएबल्स ले लो और उसके अंदर आप जो है सेम वैल्यू डाल दो तो सबका एड्रेस सेम होगा, ठीक है। ऐसे ही अगर हम यहाँ पर सी को और हमारा जो टी है अगर हम उसको देखें, क्योंकि दोनों में हंड्रेड है, तो उसका एड्रेस हमारे पास सेम आएगा। एक सेकेंड, तो उसका एड्रेस हमारे पास सेम आएगा, ठीक है, राइट। तो ये चीज़ हो गई। अब हमारा Identity Operator यहाँ पर किस रोल को प्ले कर रहा है, तो देखिए क्या चीज़ है। बेसिकली ये ये चेक कर रहा है कि जो हमारे दोनों ऑपरेंड्स है, जैसे ए था और बी था, उनमें वैल्यू क्या थी, दस थी। अब वो ये चेक कर रहा है कि दोनों सेम ऑब्जेक्ट है कि नहीं, मतलब कहने का आसान भाषा में कि दोनों एक ही घर से या एक ही एड्रेस से बिलोंग करते हैं कि नहीं। अब देखो ए के अंदर दस है, बी के अंदर दस है, तो बिल्कुल PYTHON के अंदर दोनों का एड्रेस क्या होगा, सेम होगा। तो अगर ये सेम होगा ना, तो अगर हम ये चीज़ चेक करना चाहते हैं तो ये हम इज से चेक कर सकते हैं। हम ये कह रहे हैं कि ए क्या वही है जो बी है, दोनों को हम सेम चेक करने की कोशिश कर रहे हैं। और कब पता चलेगा, जब दोनों का एड्रेस सेम होगा। तो अगर हम is operator की बात करें तो return true if both the variables are same object, और अगर नहीं तो फिर ये फॉल्स रिटर्न करेगा। अब इसको हम यहाँ पर देखते हैं, जैसे कि ए बी सी था ना, ठीक है, तो उनका एड्रेस आपको पता चल गया। अब मैं यहाँ पर क्या कर रही हूँ, मैं ये चेक कर रही हूँ कि ए इज बी, क्या कर रही हूँ, ए इज बी, ठीक है। तो अगर ये दोनों सेम एड्रेस पर हुए तो ट्रू आएगा, ठीक है। अब जैसे कि मैंने टी को चेक करना चाहा अगर, तो टी के अंदर क्या होगा, फॉल्स आ जाएगा, because T की वैल्यू अलग है और ए की वैल्यू अलग है, तो दोनों का जो मेमोरी लोकेशन होगी वो अलग अलग होगी। तो Is Operator Identity check कर रहा है कि ए वही है ना जो टी है, नहीं, दोनों अलग अलग है। और यहाँ पर ए, बी और पी ये तीनों एक मेमोरी लोकेशन को डिनोट कर रहे हैं, तो ये तीनों सेम हैं, तो मतलब एक के थप्पड़ मारा दूसरे के दर्द होगा, तो मतलब कहने का कि ये तीनों एक ही इससे बिलोंग करते हैं। अगर वैल्यू चेंज कर दी तो ऑफकोर्स एड्रेस भी खैर वो तो चेंज हो जाएगा, लेकिन अगर हम कहें यहाँ पर इन तीनों को, ये तीनों सेम है और ये दोनों सेम है, है ना। सो, अगर मैं इसकी नॉट की भी अभी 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 नॉट को भी अभी कर लेते हैं, तो देखिए अगर मैंने is not लिखा तो नॉट मेरे बताने से पहले ही गेस करो, नॉट क्या करता है, हमेशा उल्टे काम करता है। तो यानी कि ये क्या करेगा, अगर आंसर ट्रू आना हुआ तो ये फॉल्स देगा, अगर फॉल्स आना हुआ तो ये आ, जो है मतलब फॉल्स का आंसर ट्रू, ट्रू का आंसर फॉल्स। तो मतलब is not, अभी हमें जो आंसर आ रहा था, अगर हम देखें प्रिंट ए इज टी, तो हमें फॉल्स आ रहा था, लेकिन नॉट की वजह से वही आंसर आपको ट्रू आएगा, राइट। तो नॉट लगाने से सिर्फ इतना सा फर्क है जो यहाँ पर पड़ गया, ओके। तो चलिए, अब बच्चों को ना इसके अंदर बड़ा डाउट रहता है इस चीज़ के अंदर कि difference between double equals to operator और Is Operator, दोनों के बीच में अंतर क्या होगा। देखिए क्या चीज़ है, the equality operator है, ये हमारा कंपैरिजन ऑपरेटर है, रिलेशनल ऑपरेटर है, जो कि कंपेयर करता है वैल्यूज़ को। इधर पड़ी हुई वैल्यू, जैसे कि अगर ए के अंदर कोई वैल्यू है और हमारा बी है, बी के अंदर कोई वैल्यू है, तो हम इन दोनों की वैल्यूज़ को आपस में कंपेयर करा रहे हैं डबल इक्वल्स टू से, क्योंकि ये कंपैरिजन है, रिलेशनल ऑपरेटर है, रिलेशन चेक कर रहा है दोनों का। लेकिन आ, जो हमारा Is Operator है, ये ये चेक करेगा एक तरीके से कि दोनों जो है एक ही ऑब्जेक्ट है कि नहीं, मतलब दोनों का जो एड्रेस है वो सेम है कि नहीं। मतलब समझ में आई चीज़। अगर हमें एड्रेस को चेक करना है तो हम इज कराएंगे, वैल्यूज़ के लिए हम डबल इक्वल्स टू का यूज़ कर रहे होंगे, राइट। I think ये वाली चीज़ क्लियर हो गई होगी। क्या करती हूँ, ए इज इक्वल्स टू मैंने कहा ओ पी एंड um, चलिए एम ही ले लेते हैं, is equals to O P, ठीक है। अब मैं क्या करती हूँ, print A is equals to equals to M, ठीक है, and print A is M, ठीक है। तो अब आप कहोगे कि मैम दोनों में ट्रू आएगा, नो डाउट, क्योंकि दोनों में वैल्यू सेम है। अब अपने क्या करते हैं, एक की वैल्यू ना इंटीजर इनपुट करा लेते हैं यूजर से, ठीक है, और मैं कहूँगी एंटर वैल्यू, ठीक है। अब क्या चीज़ होने वाली है, देखिए क्या चीज़ है, मैं इसमें बेशक ओपी ही डाल दूं तो मेरे को आंसर क्या मिला है, फॉल्स मिला है इस के अंदर, क्योंकि दोनों का एड्रेस अलग अलग है। देखिए बेशक वैल्यू आपने सेम डाली है, लेकिन आपने वो वैल्यू रन टाइम पर डाली है, ठीक है, इसको इसकी मेमोरी लोकेशन है जो मिल चुकी है। अब आपने वैल्यू जो है डाली है तो अब इसको रन टाइम पर कोई और मेमोरी लोकेशन है जो मिलेगी, बेशक आपने सेम ही वैल्यू क्यों ना डाली हो, राइट। तो ऐसे में आपको ये चीज़ पता चली कि इज़ के अंदर हमें फॉल्स आंसर आ रहा है, ठीक है। हमेशा ही ऐसा नहीं होता है कि इज़ और इक्वल्स टू का आंसर सेम होगा। सो डबल इक्वल्स टू दोनों के अंदर वैल्यू चेक कर रहा है, मतलब दो घर हैं, दोनों घर के अंदर सामान देख रहा है, वो दोनों घर अलग अलग हैं कि भाई दोनों घर में सामान सेम है कि नहीं, ये काम है डबल इक्वल्स टू का। लेकिन वो दोनों घर एक ही घर है कि नहीं, मतलब एक ही घर को चेक कर रहा है कि एड्रेस सेम है कि नहीं है। तो एड्रेस की बात आती है तो इज की बात करेंगे, ठीक है। ओके, आई थिंक ये चीज़ आपको क्लियर हो गई होगी। आई होप ये चीज़ आपको समझ में आ गई होगी। अगर ऐसी बात है तो आप बिल्कुल चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। सो मिलते हैं आपसे नए लेक्चर के साथ में, और अगर आपको कोई चीज़ डाउट है किसी चीज़ का तो वो आप मुझसे पूछ सकते हैं नीचे कमेंट सेक्शन के अंदर। तो चलिए फिर bye bye and God bless you.